हेलो फ्रेंट्स बॉलिवूट बस के साथ मैं कीरती एक बार फिर से हाजिर हूँ सोनम कपूर नेहा धूपिया और हिमेश रश्यमया के बाद अब बॉलिवूट का एक और जोड़ा बंदने जा रहा है शादी के बंधन में जिया हम बात कर रहे हैं दिपिका पदुकोन और रनवीर सिंग की खबरों की माने तो दोनों इस साल 18 से 20 नवंबर के बीच शादी करने वाले हैं खबरे हैं कि दोनों मुंबई में ही शादी करेंगे आला कि अभी तक दोनों में से किसी ने भी इस बात की कोई पुछ्टी नहीं की है दिपिका बदुकोन और रनवीर सिंग की शादी की खबरे काफी दिनों से चर्चा में हैं दोनों को कई बार एक साथ party और holiday enjoy करते हुए भी देखा गया है रिपोर्ट के मताबिक दोनों की family में शादी की rates पर बात चल रही है और ये भी दावा किया जा रहा है कि नवंबर में शादी के चलते दिपिका की टीम के सदस्य को छुट्टी लेने से भी मना कर दिया गया है दिपिका के make-up artist से लेकर manager तक अभी सभी को शादी में मौजूद रहने को कहा गया है इतना ही नहीं दिपिका रनवीर सिंग की photo पर mine का comment करते हुए भी नजर आती है तो वही रनवीर भी अपना प्यार जाहिर करने में पीछे नहीं हटते है दिपिका और रनवीर कुछ दिनों पहले apartment की तलाश करते हुए ओमकार 1973 में भी पहुचे थे यहाँ पर पहले से ही विराट और अनुष्का का अशियाना है बता दे कि कुछ दिनों पहले सोनम कपूर ने भी कहा था कि उनका परिवार रनवीर सिंग और डिपिका की शादी का इंतजार कर रहा है ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे पंचायती टाइम्स